हेलो एवरीवन, आप सभी का स्वागत है इस चैनल पर। आज मैं आपको बताऊंगा हाई स्कूल प्राथमिक गणित टू है, दास गुप्ता प्रसाद ठाकुर के द्वारा लिखा गया। इसी का kshetrmiti अध्याय वन का हम क्वेश्चन नंबर एक से लेकर के दस तक बता दिए हुए हैं। अगर आप नहीं देखे हुए तो यहाँ आई बटन में लिंक मिलेगा, आप जा करके देख सकते हैं। फिलहाल हम इस वीडियो में आपको सोल्यूशन कराएंगे एक से ग्यारह तक, दस तक तो कर दिए थे, अभी हम आपको सोल्यूशन कराएंगे ग्यारह से पंद्रह तक। तो आप देख रहे हैं कि इस तरह से हम सोल्यूशन करके एक से दस तक डाल दिए हैं। इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन में भी उसका लिंक मिल जाएगा। फिलहाल हम अभी जो है ग्यारह नंबर क्वेश्चन सोल्यूशन करेंगे और ग्यारह से पंद्रह तक इस वीडियो में आपको बताएंगे। तो ग्यारह नंबर क्वेश्चन जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं कि एक वृत्त का अर्धव्यास छह सेंटीमीटर है तथा केंद्र जो है वो है और एक त्रिज्यखंड एओबी इस प्रकार है कि एंगल एओबी बराबर तीस डिग्री है। तो लघु चाप एबी की लंबाई कौन सी होगी? इसमें पाई सेंटीमीटर, टू पाई सेंटीमीटर और वन सेंटीमीटर या सिक्स सेंटीमीटर दिया हुआ है। तो देखिए हम जानते हैं कि एक वृत्त का अर्ध व्यास है, आधा व्यास छह सेंटीमीटर है, ठीक है। तो हम जानते हैं कि टू पाई आर होता है, तो यहाँ पर अगर हम इसको डिवाइड कर दें, ठीक है, टू पाई आर होता है, अर्ध व्यास है, ठीक है, आधा व्यास है छह सेंटीमीटर, ठीक है। और क्या है, एक अर्ध, एक वृत्त का अर्ध व्यास है, आधा व्यास है, यानी आधा व्यास जो होता है वो एक तरह से समझिए कि त्रिज्या के रूप में हो गया, ठीक है। यानी पूरा व्यास अगर हमारा छह सेंटीमीटर है तो आधा व्यास हमारा जो होता है वो आधा व्यास तीन सेंटीमीटर हो जाता, ठीक है। तो यहाँ पर अर्ध व्यास के लिए आप समझ जाइए कि व्यास जो होता है वो त्रिज्या की दुगुनी होती है और अर्ध व्यास पहले से दे दिया हुआ, इसका मतलब है कि घुमा करके दे, दे दिया हुआ त्रिज्या, यानी टोटल मिला करके ये अर्ध व्यास नहीं बल्कि त्रिज्या है, आपको इसके त्रिज्या समझना पड़ेगा। तो चलिए पहला नंबर क्वेश्चन है कि लघु चाप एबी की लंबाई कौन सी होगी। तो हम यहाँ पर देख लेते हैं pi centimetre, two pi centimetre, one centimetre और छह सेंटीमीटर, ये चार ऑप्शन आपको दिया हुआ है। दूसरा क्वेश्चन है कि त्रिज्यखंड एओबी का क्षेत्रफल बताने के लिए, तो हम यहाँ पर ये भी करेंगे। तो देखिए सबसे पहले हमें लघु चाप एबी की लंबाई ज्ञात करना होगा। तो इसका फॉर्मूला होता है थीटा बटे तीन सौ साठ गुने टू पाई आर, ये फॉर्मूला होता है। तो थीटा की जगह हमारा जो मान यहाँ पर तीस डिग्री है तो तीस डिग्री रख दिए, तीस डिग्री बटे तीन सौ साठ गुने टू हो गया, गुने पाई हो गया, गुने सिक्स हो, क्योंकि इसका आंसर हमें पाई में मांग रहा है। देख रहे हैं ना, pi centimetre, two pi, one pi, six centimetre. तो हम इसका आंसर भी आपको बताएंगे, उससे पहले हम कलम ले लेते हैं और आपको काटते हैं। देखिए जीरो से ये जीरो हमारा कट गया, तीन से हमारा छत्तीस कटेगा, बारह मरतबे में कटेगा, और ये बारह जो है हमारा कटेगा दो से छह मरतबे में, और फिर छह से ये हमारा छह कट गया, ठीक है। बचे कितना, ये टोटल हमारा पाई बच गया, यानी कि हमारा जो पाई बचा हुआ है तो ये पाई हमारा क्या हो गया, ये हमारा आंसर हो गया। आप एक बार और समझ लीजिए कैसे हम काटे हुए हैं। देखिए यहाँ पर जो था तीस डिग्री बटे में तीन सौ साठ था, क्योंकि बच्चे सबको जो काटने में प्रॉब्लम हो जाता है <coughs> जिसके कारण उसको नंबर नहीं आता। टू गुने पाई गुने हमारा जो सिक्स था, ठीक है। तो आप समझ लीजिए कि जीरो से जीरो कट गया, तीन से अगर हम छत्तीस को काटेंगे बारह तीन छत्तीस हो जाएगा, ठीक है। अब ये हमारा दो है, दो से अगर हम बारह काटे तो छह मरतबे, और छह से ये छह कट गया तो पाई, यानी इस तरह से हमारा पाई सेंटीमीटर इसका उत्तर होगा। यानी कि पहला नंबर का जो आंसर होगा ये पाई, यानी कि ए नंबर आंसर इसका सही होगा।
दूसरा देख लेते हैं कि त्रिज्यखंड एओबी का क्षेत्रफल बताने के लिए, तो चलिए हम दूसरा क्वेश्चन यहाँ पर है। देखिए त्रिज्यखंड एओबी का क्षेत्रफल जो होता है वो थीटा बटे तीन सौ साठ गुने पाई आर स्क्वायर होता है। तो थीटा के जाए क्या तीस डिग्री, तो इसमें भी जीरो से जीरो हमारा कट जाएगा, तीन से छत्तीस कट जाएगा हमारा बारह मरतबे में, ठीक है। अब यहाँ पर छह है तो छह से हमारा बारह कट जाएगा दो मरतबे में, फिर हम इस दो से छह को काटेंगे तो तीन मरतबे में। अब यहाँ पर क्या हो गया पाई गुने थ्री, तो हमारा आंसर क्या होगा थ्री पाई सेंटीमीटर। आप देख सकते हैं, आपके पास अगर बुक है तो बुक निकाल कर भी आप देख सकते हैं। चलिए बारह नंबर क्वेश्चन को यहाँ पर सोल्यूशन करते हैं कि यदि किसी वृत्त की त्रिज्या के गुनी कर दी जाए तो पुराने और नए वृत्तों का क्षेत्रफल का अनुपात निम्नलिखित में कौन होगा। यानी कि जो वृत्त है उसकी त्रिज्या जो है अगर हम के गुनी कर दें, यानी कि वृत्त की त्रिज्या अगर आप कुछ मानते हैं, मान लीजिए कि आर मानते हैं, अब मान लीजिए कि आर मानते हैं तो उसको के से गुना कर देंगे तो आर के, यानी वृत्त की त्रिज्या के गुनी कर दी जाए, आर के कर दी जाए, तो पुराने और नए वृत्त, तो पुराना वृत्त हमारा क्या हो जाएगा पाई, उसका आर ही रहेगा त्रिज्या, लेकिन नए वाले जो वृत्त है उसको के से गुना कर दीजिए तो एक जो वृत्त है उसका त्रिज्या हो जाएगा आर के और दूसरा का हो जाएगा सीधा आर. यानी कि अब हम इसको सोल्यूशन करते हैं, ऑप्शन दिया हुआ one ratio K, one ratio K Q, यानी वन अनुपात के क्यू और वन अनुपात के स्क्वायर, के स्क्वायर वन हो गया अनुपात में, ठीक है। तो हम जानते हैं कि वृत्त का क्षेत्रफल जो है हमारा पुरानका वाला जो था एक तरह से, ठीक है, पाई आर स्क्वायर हो जाएगा, और नए वृत्त का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, क्योंकि नए वृत्त का जो त्रिज्या है वो आर के हो जाएगा, तो pi into R K square, यानी pi R square K square हो जाएगा। और अनुपात निकालना है तो क्या हो जाएगा, दोनों को बटा में करेंगे तो पाई आर स्क्वायर में से pi R square K square करेंगे, यानी पाई ऊपर आर स्क्वायर है तो नीचा काटिए पाई आर स्क्वायर, ऊपर कितना बच गया वन, नीचा बच गया के स्क्वायर, यानी वन बटे के स्क्वायर। अब इसको अनुपात में करेंगे तो वन अनुपात के स्क्वायर हो जाएगा, यानी ऑप्शन क्या हो गया सी नंबर, इसका ऑप्शन सही है, ठीक है। आपको समझ में आ रहा है तो वीडियो को लाइक कर दीजिएगा, और चैनल पर नए हैं अगर तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा, क्योंकि इस तरह की वीडियो आपको अगर देखना है तो सब्सक्राइब कर लीजिएगा तो अच्छा रहेगा। चलिए अब हम बारह का जो है दूसरा नंबर देख लेते हैं कि दो वृत्तों की त्रिज्याओं का अनुपात जो है तीन अनुपात चार है तो उनके क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा। ये कई बार क्वेश्चन बिहार बोर्ड के लिए काफी बार फेमस है और बिहार बोर्ड इस क्वेश्चन को कई बार दोहराया हुआ है, और इसीलिए इस क्वेश्चन को आपको ध्यान से देखना होगा क्योंकि ऑब्जेक्टिव है और इस तरह के क्वेश्चन खास करके ऑब्जेक्टिव में पूछे जाते हैं, लेकिन हम आपको सब्जेक्टिव तरह से बता रहे हैं। अगर आपको ऑब्जेक्टिव में पूछेगा तो डायरेक्ट आप आंसर मारिएगा, लेकिन सब्जेक्टिव में पूछ देगा तो इस तरह से बनाइएगा। देखिए पहले वृत्त का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, यानी पहले दो वृत्तों की त्रिज्या, यानी कि पहले वृत्त की त्रिज्या तीन हो गया, दूसरे वृत्त की त्रिज्या चार हो गया, तो पहले वृत्त की त्रिज्या पाई आर स्क्वायर यानी पाई थ्री स्क्वायर हो जाएगा। पाई थ्री का स्क्वायर करेंगे तो नाइन पाई हो जाएगा। पाई में ही आंसर रखना है क्योंकि आंसर आपको पाई में ही रखना है क्योंकि इजी रहेगा, पाई का मान रखेंगे तो लफड़ा हो जाएगा क्योंकि ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन है। दूसरे वृत्त का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा पाई आर, यानी कि दूसरे वृत्त का त्रिज्या क्या है चार है, तो पाई आर की जगह चार रख देंगे यानी सोलह पाई। अब हमको अनुपात कर रहा है तो अनुपात में नाइन पाई बटे सोलह पाई सेंटीमीटर से तो सेंटीमीटर कर जाएगा, पाई से हमारा पाई कर जाएगा, बची कितना नौ अनुपात सोलह, नौ बटे सोलह, नौ बटे सोलह को हम अनुपात में अगर हम चेंज करते तो नौ अनुपात सोलह आएगा। इस तरह से इसका आंसर आ गया। चलिए आगे हम आपको बता दें कि बारह का जो है तीसरा तो नहीं है, चौथा डायरेक्ट है, उसे हम देख लेते हैं कि तीसरा क्वेश्चन है कि नहीं बुक में। बारह का तीसरा क्वेश्चन भी होना चाहिए लेकिन नहीं है, तीसरा की जगह डायरेक्ट हम चौथा टाइप कर दिया, यानी कि यहाँ मिस्टेक से जो है यहाँ पर तीसरा होना चाहिए तो ये चौथा हो गया। घबराइए नहीं, हम इसे तीसरा ही करेंगे, ठीक है। यहाँ पर जो है हम तीसरा कर देते हैं, आप लोगों को कंफ्यूजन होगा, ठीक है। चलिए हम तीसरा कर दिए, एक मिनट एक मिनट, चलिए यार, हाँ चलिए, तो इसमें चौथा क्वेश्चन था ही नहीं, बल्कि तीसरा की जगह चौथा दिया गया था। चलिए क्वेश्चन सेम टू सेम है, आप घबराइए नहीं। तो दो वृत्तों की, दो वृत्त जो है उसके क्षेत्रफलों का अनुपात कितना है, एक्स स्क्वायर अनुपात में वाई स्क्वायर, तो उनकी त्रिज्या निम्नलिखित में कौन सी होगी। देखिए इस चैप्टर में जो आपको ऑब्जेक्टिव जो है वो एक्चुअली है आपको एक से लेकर के आपको अठारह तक है, ठीक है, यानी एक से तेरह तक तो टोटल ऑब्जेक्टिव है, इसमें से आपको ऑब्जेक्टिव पूछता है, इसलिए इस तरह के ऑब्जेक्टिव जो हम आपको बता रहे हैं उसको बढ़िया से ध्यान से देख लीजिएगा। एक टोटल वीडियो आएगा जो पूरे चैप्टर का रहेगा, वो लास्ट में होगा। धीरे धीरे सॉल्यूशन करने के बाद पूरा कंबाइन करके एडिट करके हम पूरा एक से लेकर के प्रश्नावली वन में जो टोटल क्वेश्चन है वो हम आपको बता दें कि एक से लेकर के बयालीस तक है, उसका एक वीडियो आएगा लगभग तीन घंटे का, तीन घंटे प्लस होगा, ठीक है। तो उस वीडियो को अगर आप देखना चाहते हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, जैसे ही डालेंगे नोटिफिकेशन मिल जाएगा। देखिए तो ये ऑप्शन दिया हुआ है कि यहाँ पर x square y square root under x अनुपात वाई, वाई अनुपात एक्स और एक्स अनुपात वाई है। चलिए हम इसको सोल्यूशन करते हैं कि दो वृत्तों का क्षेत्रफल का अनुपात है, यानी कि पहले वृत्त का क्षेत्रफल जो है हमारा हो जाएगा एक्स स्क्वायर, दूसरे वृत्त का हो जाएगा वाई स्क्वायर। तो पहले वृत्त का क्षेत्रफल जो है हम बड़का पाई आर स्क्वायर करेंगे, यानी पाई बड़का आर स्क्वायर करेंगे, यानी एक्स स्क्वायर बराबर पाई आर स्क्वायर. तो हम आर की अगर हम इसमें ले ले तो आर स्क्वायर बराबर क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर, पाई जो है गुना में है वो बटा में चल जाएगा। आप ऐसे समझिए, मान लीजिए अगर आपको पाई आर स्क्वायर बराबर अगर आप एक्स स्क्वायर करते हैं तो फिर प्रॉब्लम खत्म हो जाएगा। ये आर बड़का है तो आर ले लेते हैं। अब आर स्क्वायर बराबर करिएगा तो क्या हो जाएगा, एक्स स्क्वायर बटे में पाई बचेगा कि नहीं बचेगा। तो आप अगर उल्टा करते हैं तो आपको इजी लगता है, लेकिन जो रूल था हम उस रूल से बना दिए तो आर स्क्वायर बराबर क्या हो गया, एक्स स्क्वायर बटे पाई। हमको त्रिज्या पूछ रहा है कि उनकी त्रिज्या निम्नलिखित में से अनुपात में कौन होगी, तो आर स्क्वायर यानी बड़का आर जो हमारा हो गया आर का स्क्वायर वो एक्स स्क्वायर बटे पाई हो गया, ठीक है। दूसरे वृत्त का क्षेत्रफल जो है हमारा यानी कि दूसरा क्या है वाई स्क्वायर है, तो वाई स्क्वायर है, y square pi r square, y square बराबर पाई आर स्क्वायर, इसमें हम आर छोटका रखेंगे, ठीक है। तो हमारा आर स्क्वायर छोटका आर क्या हो जाएगा, वाई स्क्वायर बटे पाई, ठीक है। अब कह रहा है दोनों वृत्तों के त्रिज्या का अनुपात, तो बड़का आर स्क्वायर बटे छोटका आर स्क्वायर बराबर एक्स स्क्वायर बटे पाई, वाई स्क्वायर बटे पाई। तो हम क्या करेंगे, पाई से पाई को काट दिए, बचिए क्या, ऊपर में एक्स स्क्वायर नीचे में वाई स्क्वायर। अभी आर स्क्वायर बटे आर स्क्वायर है तो हम आर को आर बटे में करके और जो स्क्वायर है ऊपर नीचे स्क्वायर है तो हम दोनों का होल स्क्वायर कर दिए, ठीक है। अब इधर हो गया, उधर भी एक्स स्क्वायर वाई स्क्वायर, तो दोनों का हम होल स्क्वायर कर दिए, तो ये स्क्वायर से हमारा स्क्वायर कट जाएगा और बड़का आर बटे छोटका आर बराबर क्या हो जाएगा, एक्स बटे वाई, यानी एक्स अनुपात वाई। ऑप्शन में देखिए कि एक्स अनुपात वाई कौन दिया हुआ है, एक्स अनुपात वाई जो है डी नंबर ऑप्शन है, ये आपका आंसर हो गया। इसी तरह से आपको ऑब्जेक्टिव को क्लियर करना है। रफ का पेज पीछे दिया रहता है, एक पेज आपको रफ करना है, ज्यादा बड़ा बड़ा नहीं लिखना है सॉल्यूशन में, क्योंकि मैथ के जो एग्जाम होते हैं उसमें आप अगर आप बनाने वाले हैं तो आपको पेज ही कम पड़ जाएगा, जैसा कि मुझे भी पड़ गया था। और मैं आपको बता दूं कि 2014 में मैंने एग्जाम दिया था और ज़्यादा तैयारी नहीं थी, जिसके वजह से मेरा जो है मैथ में अस्सी नंबर ही आया हुआ है। अब आप लोगों को अच्छा लगे खराब लगे पता नहीं, लेकिन हम उस समय ज़्यादा तैयारी नहीं किए थे। आपको बता दें कि ज़्यादा तैयारी नहीं किए थे, ठीक है, और कुछ प्रॉब्लम भी हो गया था जिसके वजह से मेरा अस्सी नंबर आया हुआ है मैथ में। आप लोगों को हम कोशिश कराते हैं कि नब्बे प्लस नंबर देंगे, क्योंकि जो हम कमी किए थे वो कमी मैं जानता हूं कि कहाँ पर कमी था, वो कमी हम आपको बताएंगे और उस कमी को अगर आप नहीं कर कमी को आप नहीं करते हैं तो आपका नंबर नाइन्टी प्लस जाएगा, ठीक है। तो किसी वृत्त में केंद्रीय कोण जो है नब्बे डिग्री वाला एक त्रिज्यखंड काट लिया जाए तो वृत्त और कटे हुए भाग का क्षेत्रफलों का अनुपात क्या होगा। तो तेरह नंबर क्वेश्चन है कि किसी वृत्त में केंद्रीय कोण नब्बे डिग्री वाला एक त्रिज्यखंड काट लिया जाए तो वृत्त और कटे हुए भाग का क्षेत्रफल का अनुपात क्या होगा। तो हमको कह रहा है वृत्त का क्षेत्रफल और कटे हुए अनुपात यानी कि त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल हो जाएगा। मान लीजिए कि वृत्त है, ठीक है, तो वृत्त का क्षेत्रफल और इसमें कह रहा है कि कटे हुए भाग हम निकाल लेते हैं, कटा भाग यानी ये त्रिज्यखंड हो गया, तीन भाग हो गया, एक भाग दो भाग तीन भाग, तो त्रिज्यखंड हो जाता है एक तरह से। तो एक इसका क्षेत्रफल निकालना है, एक पूरा वृत्त का क्षेत्रफल निकालना है। तो वृत्त का क्षेत्रफल पाई आर स्क्वायर होता है और कटे हुए त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल थीटा बटे तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर. और नब्बे डिग्री वाला को कह रहा है कि त्रिज्यखंड काट लीजिए, नब्बे डिग्री वाला मतलब काटने के लिए सीधा होगा, यानी कि फिगर इसमें ये नहीं होगा। नब्बे डिग्री के लिए हम फिगर आपको बता दें कि नब्बे डिग्री वाला कैसे कटेगा। मान लीजिए पूरा वृत्त हो गया, ठीक है, आपको नब्बे डिग्री वाला काटना है तो सीधा लेकर के नब्बे डिग्री वाला काटना होगा, यानी कि नाइन्टी डिग्री का कोण यहाँ पर बनेगा, ठीक है। तो नब्बे डिग्री वाला काट लिया तो थीटा बटे तीन सौ साठ, थीटा की जगह हम क्या करेंगे नब्बे रख देंगे, नौ चौका छत्तीस, एक बटा चार पाई आर स्क्वायर, तो एक बटा चार हो गया त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल और ये हो गया पाई आर स्क्वायर का। अब दोनों का हमको क्या करा कि अनुपात पूछ रहा है, तो अनुपात निकालेंगे तो पाई आर स्क्वायर बटे एक बटे चार पाई आर स्क्वायर. अब क्या होगा कि पाई आर स्क्वायर हमारा रह जाएगा, ठीक है। हम बताते हैं इसको कैसे किया गया पाई आर स्क्वायर. अब इसके बटा में तो कुछ भी नहीं तो वन दे सकते हैं। अब एक बटा चार है तो क्या होगा कि ये हमारा एक बटा चार है तो चार हमारा ऊपर चल जाएगा और एक हमारा नीचे चल जाएगा और पाई आर स्क्वायर हमारा नीचे चल जाए या ऊपर चल जाए, लेकिन आप नीचे रखेंगे तो अच्छा रहेगा, कट जाएगा, ठीक है, यानी वन पाई आर स्क्वायर. वैसे वन पाई आर स्क्वायर लिखाता नहीं है, लेकिन पाई आर स्क्वायर से पाई आर स्क्वायर काट देंगे, कितना बचेगा चार बटे एक, ठीक है, क्योंकि नीचा है तो पाई आर स्क्वायर से पाई स्क्वायर ऑटोमेटिक कट जाता है, ठीक है। चार बटा एक यानी चार अनुपात एक इसका उत्तर आया। चार अनुपात एक जो उत्तर आया इसमें से आप देख सकते हैं कि इसका आंसर क्या हो गया, तो अनुपात में हमारा जो आंसर आया वो चार अनुपात एक आया, यही इसका आंसर हो गया। चलिए अगला क्वेश्चन हम देख लेते हैं, ये है इसी का, यानी क्या नंबर क्वेश्चन हम आपको बताए हैं, ये है तेरह का दूसरा नंबर क्वेश्चन, ठीक है। छह सेंटीमीटर त्रिज्या वाली जो है किसी वृत्ताकार चक्रिका है यानी कि सर्कुलर डिस्क है, से दो त्रिज्यखंड निकाल लिया जाए, ठीक है, निकाल लिए गए जिसके केंद्रीय कोण एक एगो का 120 डिग्री है, का नब्बे डिग्री है। दोनों त्रिज्यखंडों के क्षेत्रफलों का अनुपात लिखना है। देखिए तो क्षेत्रफलों का अनुपात निकलना है, एगो 120 डिग्री है एगो नब्बे डिग्री है, तो पहले हम 120 डिग्री वाले त्रिज्यखंड काटेंगे, यानी कह रहा है कि छह सेंटीमीटर त्रिज्या वाली जो है, एक मान लीजिए कि त्रिज्या है, ठीक है, तो एगो जो हम कोण काटे हुए, एगो तो हमारा नाइन्टी डिग्री वाला है, एगो नाइन्टी डिग्री वाला हो गया, और एगो जो हमारा कोण काटा हुआ मान लीजिए यहाँ से है, तो एगो कोण मान लीजिए कि हम यहीं से काट लेते हैं, तो आप काट सकते हैं एक सौ बीस डिग्री वाला, ठीक है, एगो एक सौ बीस डिग्री वाला काटा हुआ। तो कह रहा है कि दोनों का हमको क्या करना है, अनुपात निकालना है, क्षेत्रफलों का अनुपात निकालना है। तो 120 डिग्री वाले त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल क्या हो जाएगा, थीटा बटे तीन सौ साठ पाई आर स्क्वायर, और थीटा की जगह हम 120 डिग्री रख देंगे तो 120 से हमारा 360 कटेगा, बारह तिहाई छत्तीस, तीन मरतबे में तीन से अगर हम छः को काट दें तो तीन दूना छः हो जाएगा, दो, छः को दो से गुना करेंगे बारह पाई, यानी कि 120 डिग्री वाले त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल कितना हो गया, बारह पाई सेंटीमीटर स्क्वायर, ठीक है। अभी हम 90 डिग्री वाले त्रिज्यखंड का क्षेत्रफल निकालेंगे तो थीटा बटे तीन सौ साठ, जहां पर थीटा है वहां पर नब्बे रखेंगे और आर का मान वही रहेगा दोनों में, ठीक है। तो नब्बे नौ चौका छत्तीस हो जाएगा, चार हो जाएगा यहाँ पर। अभी चार से छः डायरेक्ट कटेगा नहीं तो हम दो से काटेंगे, दो दूना चार, ठीक है, ये कितना हो जाएगा दो तिहाई छः। फिर हम इस दो से क्या करेंगे, छः को काटेंगे तीन मरतबे में, तो तीन को तीन से गुना करेंगे तो नौ हो जाएगा, टोटल कितना हो गया नौ, और पाई से गुना करेंगे नाइन पाई, यानी कि बारह पाई बटे नाइन पाई। नौ नब्बे डिग्री वाले का जो क्षेत्रफल हुआ वो नाइन पाई हुआ, नौ पाई, और एक सौ बीस डिग्री वाले का बारह पाई हुआ। यानी कि आप देख सकते हैं कि अगर बारह एक सौ बीस डिग्री का कोण है और उसमें अगर त्रिज्या छः है तो डायरेक्ट आप समझ सकते हैं कि जीरो हटा करके बारह पाई हो जाएगा। नब्बे डिग्री वाला भी है और त्रिज्या छः सेंटीमीटर है तो उसका भी हो जाएगा नौ पाई, यानी कि जीरो हटा करके, ठीक है। अभी देखिए अनुपात है तो बारह पाई बटे नौ पाई, पाई से तो हमारा पाई कट जाएगा, बारह कटेगा तीन से तो तीन चौका बारह हो जाएगा और ये नौ कटेगा तीन मरतबे में, तीन तीन नौ, चार बटे तीन यानी कि चार अनुपात तीन हो गया। इसका आंसर कितना हो गया, अनुपात में चार अनुपात तीन हो गया, यही इसका आंसर हुआ। चलिए आगे हम आपको बताएंगे, ये आप सवाल सवाल समझ गए हैं तो प्लीज नीचे कमेंट कीजिए कि वीडियो आपको समझ में आ रही कि नहीं। अगर आपको समझ में आ रही तो प्लीज कुछ अच्छा सा कमेंट कीजिए, क्योंकि अच्छा सा फूल बांटने से खुशबू रह जाती है हाथों में। यहाँ से आपको चौदह नंबर क्वेश्चन हम बताएंगे। एक पहिए का व्यास जो है चार मीटर है तो चार सौ चक्रों में वह कितनी दूरी तय करेगा। एक पहिया है, मान लीजिए कि एक पहिया है, ठीक है, एक मिनट एक मिनट, फिगर थोड़ा यहाँ से माउस है, घबराइए नहीं, हम फिगर बना रहे बढ़िया से। मान लीजिए कि एक हमारा पहिया है, मान लीजिए कि किसी भी चीज़ का पहिया, मोटरसाइकिल का हो, साइकिल का हो, गोला है, उसका पूरा जो व्यास है वो चार मीटर है, यानी पूरा व्यास चार मीटर है, यानी कि चार मीटर है, ठीक है, पूरा व्यास है डी बराबर हमारा चार मीटर है। तो कह रहा है कि आर बराबर तो हमारा हो जाएगा दो मीटर, ठीक है, व्यास चार है तो आर दो हो जाएगा, और चार सौ चक्कर अगर हम इसको लगाते हैं, पूरा पहिया के चार सौ चक्कर हम लगाते हैं तो कितना दूरी तय करेगा ये हमको बताना है। तो चलिए यहाँ पर ऑप्शन दिया सोलह सौ पाई मीटर हो, सोलह सौ मीटर होगा, आठ सौ मीटर होगा, सोलह सौ पाई मीटर होगा, आठ सौ पाई मीटर होगा। एक्चुअली जो इसका आंसर है वो इसी तरह से दिया हुआ है, दो में पाई नहीं है और लास्ट सी और डी में पाई है। तो देखिए चूंकि व्यास जो है हमारा चार मीटर है तो आर हो जाएगा, उसका अधिया जस्ट होता है दो मीटर, ठीक है, क्योंकि अगर किसी है तो उसका आर यहीं पर रह जाता है, यानी सेंटर पर से लेकर के आर यहीं पर रह जाता है, ठीक है। तो हम यहाँ पर आर निकालिए, पहिए की परिधि निकालेंगे टू पाई आर, तो दो गुने पाई गुने आर की जगह टू है, यानी कि दो को दो से गुना करेंगे तो चार पाई हो गया। अब चूंकि पहिए एक चक्कर में चार पाई मीटर की दूरी तय करती है तो हमको चार सौ चक्कर लगाना है, तो चार सौ चक्कर में क्या हो जाएगा, चार सौ गुने चार पाई, यानी चार सौ को चार से गुना करेंगे तो चार चौका सोलह, सोलह सौ पाई मीटर, यानी इसका आंसर आप देख सकते हैं कि सोलह सौ पाई मीटर, यानी कि सी नंबर ऑप्शन इसका सही है।
सोलह सौ पाई मीटर इसका आंसर हो जाएगा। आप इस क्वेश्चन को देख लीजिए क्योंकि ये क्वेश्चन कई बार पूछा हुआ है और इस क्वेश्चन को वीवीआई बना लीजिए, ऑब्जेक्टिव में आपको पूछेगा। ये क्वेश्चन जो है ऑब्जेक्टिव में पूछा हुआ और इसी तरह से ऑब्जेक्टिव आपको एग्जाम में देगा, ऑप्शनल क्वेश्चन। चलिए अब हम आपको पंद्रह नंबर क्वेश्चन की तरफ ले जाते हैं। पंद्रह नंबर क्वेश्चन जो है आपको यहाँ पर देख रहे हैं कि किसी वृत्ताकार समान चौड़ाई वाले रास्ते का बाहरी घेरा 20 पाई मीटर तथा भीतरी घेरा 18 पाई मीटर है। रास्ते की चौड़ाई निकले, यानी मान लीजिए कि वृत्ताकार जो जो है समान चौड़ाई वाले रास्ता है, ठीक है, अभी वृत्ताकार है तो इसकी घेरा जो है ना, रास्ते का बाहरी घेरा जो है, ये बाहरी घेरा हो गया, ठीक है। मान लीजिए कि थोड़ा रास्ता चौड़ा है, क्योंकि रास्ता होगा तो रास्ता तो थोड़ा चौड़ा होता है, इस तरह से हो गया। अभी बाहरी घेरा जो गया हुआ है, बाहरी से बाहर से घेरा किया हुआ है, इसका जो रास्ते का बाहरी घेरा है वो बीस पाई मीटर है और अंदर वाला जो घेरा है उसका अठारह पाई मीटर है, ठीक है। तो रास्ते की चौड़ाई कह रहा है कि ये जो रास्ता है गया हुआ, ये रास्ता जो गया हुआ, ये रास्ते की चौड़ाई कितनी होगी, ठीक है, कितना मतलब मीटर में ये रास्ता जो है चारों बगल से घुमा हुआ है, ठीक है। तो देखिए बाहरी यहाँ पर होगा, बाहरी वृत्त की परिधि हो जाएगा टू पाई आर, तो यहाँ पर हो जाएगा टू पाई आर, यानी कि बीस पाई है तो बीस पाई बराबर टू पाई आर. पाई से हमारा पाई कट गया, दो से अगर हम बीस को काटे तो दस मरतबे में, यानी दस बराबर आर, यानी आर बराबर दस, ठीक है, यानी ए बराबर बी तो बी बराबर ए होगा, दस बराबर आर हुआ तो आर बराबर दस हो गया, ठीक है। भीतरी वृत्त की परिधि निकालेंगे टू पाई आर, अठारह पाई है तो पाई से तो हमारा पाई कट जाएगा, दो से अठारह कटेगा नौ मरतबे में, यानी नौ बराबर आर, आर बराबर नौ। अब रास्ते की चौड़ाई निकालना है तो क्या करेंगे, दोनों के जो त्रिज्या है उसको घटा देंगे, तो दस में से नौ जाएगा तो एक मीटर। इस तरह से हमारा आंसर कितना आ गया, एक मीटर। क्लियर। तो इस तरह के क्वेश्चन अगर आपसे पूछते हैं एग्जाम में तो बहुत ईजी तरीके से हम आपको बताए हैं, और अच्छा लगा तो लाइक कर दे और नीचे कमेंट कर दे, और अपने जो दोस्त है जो भी ग्रुप में जुड़े हुए हैं व्हाट्सएप में उनके साथ शेयर कर दे। और आप जुड़ना चाहते हैं मेरे साथ व्हाट्सएप में तो आपको अट्ठासी तिहत्तर इक्कीस जीरो सात पर आपको मैसेज करना होगा, हम आपको व्हाट्सएप ग्रुप में जोड़ लेंगे। कॉल नहीं कीजिएगा, कोई भी प्रॉब्लम हो तो आपको हम बताएंगे, ठीक है। तो आप व्हाट्सएप में जुड़ सकते हैं। इस तरह से आपको हम पंद्रह तक बता दिए, फिर हम आपसे अगले वीडियो में मिलते हैं सोलह से लेकर के बीस तक का क्वेश्चन, ठीक है। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।